हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं सुरेंद्र और दोस्तों आज जिस टॉपिक के बारे में अपन अध्ययन करेंगे वो टॉपिक है चट्टानें। दोस्तों इसके बारे में अधिकतर एग्जामों में क्वेश्चन पूछा जाता है और उस क्वेश्चन को अपन गलत कर बैठते हैं क्योंकि अपन को इस टॉपिक के बारे में अच्छे से नॉलेज नहीं होती है और इसको अपन ले लेते हैं बहुत ईजी, इस वजह से इसको पढ़ते भी नहीं है। पर दोस्तों इसमें IAS का एग्ज़ाम दो या या फिर RS का एग्ज़ाम दो तो वहाँ पर इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आवश्यक मिलेगा आपको, एक ना एक क्वेश्चन तो, और वो होता है आपके बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में। इसका जो अगर आपको पूरा कॉन्सेप्ट है तो आप उस सवाल का जवाब आसानी से दे पाओगे, अदरवाइज आप गलत कर बैठोगे। तो दोस्तों आज इस वीडियो या लेक्चर को आप देखने के बाद आप कोई भी प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो जवाब गलत नहीं दोगे, ये तो मेरी गारंटी है। इसको मैंने केवल एक पेज में सजा रखा है पूरे लेक्चर को। दोस्तों इसको मैंने तीन चार पार्टों में डिवाइड किया है। पहले तो ये बताऊंगा मैं आपको कि चट्टानों का निर्माण कैसे होता है, अंतर्जात बहिर्जात बल क्या होते हैं और इनसे किस प्रकार मिट्टियों का या चट्टानों का निर्माण होता है। फिर जिसमें दूसरा है वो है आग्नेय चट्टानों के बारे में, उसको फिर परतदार चट्टानों के बारे में देखेंगे, इस इनका निर्माण कैसे होता है और इनकी क्या-क्या विशेषताएं होती है। और जो इसका अंतिम टॉपिक है वो है कायांतरित चट्टान के बारे में। कायांतरित चट्टान में बताया जाएगा कि किस प्रकार इनका निर्माण होता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपन। सबसे पहले तो देखते हैं कि चट्टानें कैसे बनती है। दोस्तों जो चट्टानें होती है उसमें अंठानवे प्रतिशत केवल आठ दस खनिजों के मेल से बना होता है। मतलब जो कोई भी चट्टान है तो उसमें अंठानवे प्रतिशत भाग उन खनिजों का होगा जो मुख्य मुख्य हैं, और जो दो प्रतिशत है उसमें लगभग जो दूसरे नब्बे परसेंट खनिज होते हैं वो पाए जाते हैं और वह विविध प्रकार के खनिज होते हैं। दोस्तों इसके देखते हैं स्थल आकृतियों का निर्माण कैसे होता है। जो चट्टानें होती है अलग अलग आकार में होती है, इसका कारण है अंतर्जात बल और बहिर्जात बल। अगर ज्योग्राफी में आप डीपली से पढ़ोगे तो इनके बारे में तो पूरा लेसन होता है अंतर्जात बल और बहिर्जात बलों के बारे में। कुछ कुछ मैं आपको बेसिक आइडिया दे देता हूं कि अंतर्जात बल क्या होते हैं और बहिर्जात बल क्या होते हैं। दोस्तों अंतर्जात बल के तहत वह बल आते हैं जिनके जैसे प्लेट टेक्टोनिक है वह अंतर्जात बल है। इनके कारण क्या होता है, जैसे ज्वालामुखी आती है या फिर भूकंप आता है, ये अंतर्जात बलों के कारण होता है। ज्वालामुखी के कारण कई सारे पहाड़ों का निर्माण हो जाता है और जैसे भूकंप आते हैं तो उनसे कहीं त्रासदियाँ आती है, कटकों का निर्माण हो जाता है। ये सब क्या है, प्लेट टेक्टोनिक के वजह से होते हैं और इनको अंतर्जात बल के तहत ही अध्ययन किया जाता है। अब बहिर्जात बल के बारे में अपन जाने तो बहिर्जात बल वह बल है दोस्तों जिनके कारण जो बाहर की स्थल आकृतियाँ होती है उनका निर्माण होता है। पर अंतर्जात बल के कारण भी कहीं जैसे पहाड़ है, मैंने बताया कि उनका निर्माण हो जाता है। बहिर्जात बल में देखो अनाच्छादन को मुख्य रूप से पढ़ा जाता है। अनाच्छादन के तहत दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है।
अनाच्छादन में मतलब जैसे अपरदन है और अपक्षय है, इन दोनों को सम्मिलित रूप से क्या बोलेंगे, अनाच्छादन बोलेंगे भाई। अब देखते हैं अपरदन। दोस्तों सबसे पहले तो ये जान लो कि अपरदन है ना एक लैटिन भाषा का वर्ड है। दूसरी बात यह है अपरदन एक गत्यात्मक क्रिया है, जिसमें क्या होता है किसी चट्टानों का या मिट्टी का विघटन हो जाता है। उसका कारण क्या हो सकता है, उसका कारण पवन हो सकती है, उसका कारण ताप हो सकता है, बारिश हो सकती है, कोई भी कारण हो सकता है। पर चट्टानों का विखंडन एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर होता है या फिर एक स्थान से उनका दूसरे स्थान पर स्थानांतरण हो जाता है। ये होता है अपरदन। और अपक्षय होता है जो स्थितिक क्रिया है, मतलब अपने ही स्थान पे होगी, चट्टानों का विखंडन होगा तो अपने ही स्थानों पे होगा। अपक्षय के कारण क्या हो सकते हैं, रासायनिक हो सकते हैं, भौतिक हो सकते हैं और जैविक हो सकते हैं। रसायन में जो केमिकल्स है उनकी वजह से चट्टान का विखंडन हो सकता है, और जो भौतिक है उसमें ताप की वजह से, रेन की वजह से भी विखंडन हो सकता है। जैविक में जैसे पौधों की जड़ों वड़ों के कारण विखंडन हो सकता है। तो ये तो थी बेसिक चीज़ें चट्टानों के बारे में। चट्टानों को समझने से पहले इन चीज़ों के बारे में अपन को जानना जरूरी था। अब मैं बताता हूँ दोस्तों आपको आग्नेय चट्टान के बारे में। पहले तो ये निर्माण कैसे होती है। दोस्तों आग्नेय चट्टान का कंसेप्ट ये रखना है आपको कि जो ज्वालामुखी से lava निकलता है, lava बाहर आके magma बन जाता है, और इसकी वजह से सॉरी अंदर <coughs> ये magma जो ठंडा हो जाता है तो इसमें क्या होता है, ये ऐसे ऐसे जम जाएगा, ऊपर तो पतले पतले, फिर नीचे इसके रो-, रोएदार हो जाती है, मतलब ये तो ये ऐसे आके जम जाती है। तो ये जो चट्टानें होगी ये आग्नेय चट्टाने का रूप लेगी। अब आग्नेय चट्टाने में दोस्तों दो प्रकार की, जो ऊपर वाला पार्ट है इसको बेसाल्ट कहा जाएगा, इसमें जो रोए हैं, रोए हैं मतलब रंध्र है, रंध्र ये छोटे-छोटे होते हैं, तो ये बेसाल्ट चट्टान होती है। और जो नीचे वाली चट्टान होती है ये होती है granite. तो अक्सर इसमें कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है granite कौन सी चट्टान का प्रकार है, तो दोस्तों granite आग्नेय च-, प्रकार की चट्टान है। राजस्थान में जो सिरोही है और उदयपुर है, इस वाले एरिया में granite राजसमंद है, नागौर है, इन वाले एरिया में granite बहुत अधिकता में मिलता है। अब देखते हैं विशेषताएं क्या क्या है। और दूसरी देखो, सबसे पहले तो बताया कि इनका निर्माण lava से होता है। दूसरी, दूसरी बात है कायांतरित चट्टानें, इनके वजह से ही कायांतरित चट्टानों का निर्माण होता है। मतलब इनका जब अपरदन होगा, आग्नेय चट्टान है उसका अपरदन होगा धीरे धीरे, तो ये क्या है, ऐसे ऐसे छिद्र होके छोटे छोटे कणों के रूप में बह जाएगी और इस समुद्र में जाके जम जाएगी, तो ये कायांतरित चट्टान का रूप ले लेगी धीरे धीरे। दूसरी बात है, इसमें परत नहीं पाई जाती। कई बार पूछा जाता है कौन सी प्रकार की चट्टानों में परतें नहीं पाई जाती है, तो ये ध्यान रखना है, आग्नेय प्रकार की चट्टानों में भी परत नहीं पाई जाती है।
ये जीवाश्म नहीं पाया जाता। जब दोस्तों अगर ये ज्वालामुखी से निकलेगी तो इतना गर्म होता है तो वहाँ जीवाश्म कहाँ पे कहाँ रहेगा, ठीक है ना। तो इसमें जीवाश्म नहीं पाया जाता है, ये magma वैग्मा की वजह से ही बनती है। इसमें बता दिया ज्वालामुखी बाह्य और आंतरिक। ज्वालामुखी का जब अपन चैप्टर पढ़ेंगे मैं आपको अच्छे से बताऊंगा उसमें कि बाह्य ज्वालामुखी क्या होती है, आंतरिक ज्वालामुखी क्या होती है। आंतरिक ज्वालामुखी में जो लेकोलिथ, बेथोलिथ, डाइक इस प्रकार की आकृतियाँ होती है, ये क्यों बनती है और ये कौन सी चट्टानें होती है। चट्टानें तो वो आग्नेय चट्टान होती है, तो आपको समझ में आ ही गया होगा अब, ठीक है ना। तो ज्वालामुखी का जब चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें अच्छे से अध्ययन करेंगे इनके बारे में। अब इनके उदाहरण के बारे में बात करें तो ग्रेफाइट और बेसाल्ट मैंने बता दिया, तो ये ध्यान रखना है आपको। आग्नेय चट्टान का सबसे बढ़िया उदाहरण कौन सा है, ग्रेफाइट है और बेसाल्ट चट्टान है। अब आगे देखते हैं परतदार चट्टानें। परतदार चट्टानों का निर्माण कैसे होता है। देखो दोस्तों इसका दूसरा नाम है अवसादी चट्टानें। परतदार चट्टानों में जो चट्टान होगी उसमें परतें पाई जाएगी, जैसे ये चट्टान है और इसमें ये इस प्रकार परतें होगी। तो ये थोड़ा सबसे पहले तो ये चीज़ समझनी है उनको कि इसमें परतें होगी। अब इसका निर्माण कैसे होता है, निर्माण के बारे में बात करें तो आग्नेय चट्टान है। आग्नेय चट्टान देखो पृथ्वी में सबसे पहले आने वाली चट्टान के बारे में अगर पूछा जाए तो सबसे पहले कौन सी चट्टान आई है, तो ये आई है दोस्तों आग्नेय, और इसी की वजह से दूसरी चट्टानों का निर्माण हुआ है। जब ये आग्नेय चट्टान आई है तो इसका अपरदन होगा, अपक्षय होगा, इनकी वजह से ये छोटे छोटे कणों में टूट जाएगी और ये समुद्र तलों में जाकर चूर्ण के रूप में एकत्रित हो जाएगी, और यहाँ पर ये एकत्रित हो जाएगी तो फिर ये क्या परतदार चट्टान का रूप ले लेगी। अब ये परतदार चट्टान है तो समुद्र में, समुद्र के जीव भी इनके बीच में कोई जो मर गए या कुछ हो गया तो वो भी वो उनके बीच में दब जाएंगे। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि इन प्रकार की चट्टानों में, मतलब अवसादी चट्टानों में क्या है, जीवाश्म पाया जाता है। तो ये पूछा जाएगा कि किस प्रक-, कौन से प्रकार की चट्टान में जीवाश्म पाया जाता है, तो आपको आंसर लगा देना है कि परतदार चट्टानें या अवसादी प्रकार की जो चट्टानें हैं उनमें जीवाश्म पाया जाता है। अब दूसरी बात ये, डीजल पेट्रोल ये निकलता है दोस्तों, तो ये अवसादी प्रकार की चट्टानों में निकलता है। डीजल पेट्रोल मतलब जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है ये कहाँ पे निक पाए जाते हैं, अवसादी प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है। जब वैज्ञानिक देखते हैं इनका, इनकी खोज करते हैं पेट्रोल डीजल की, तो वो पहले देखते हैं चट्टानों का प्रकार कौन सा है, जहाँ पर अवसादी चट्टानें होगी वहीं पर वह खोज शुरू करते हैं। और ये अक्सर समुद्रों में पाया जाता है, ये बात आपको ध्यान होनी चाहिए, क्योंकि जो बम्बई हाई है, हाईवे है, हाई है जो कहाँ पे है, समुद्र के बीच में ही है। तो इससे ये है कि अवसादी, वहाँ पर भी अवसादी चट्टानें हैं समुद्र के नीचे, ठीक है। अब देखते हैं इनके बारे में, इसके उदाहरण के बारे में बात करें तो जो सिलिका होती है, जो सिलिका है ये भी परतदार चट्टान है, अवसादी चट्टान है। कैल्साइट है, कांग्लोमरेट, ये तीन चार उदाहरण थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। कई बार ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि कौन से प्रकार, कौन सी चट्टान, मतलब कौन ये सिलिका, ये चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, कह देंगे इनमें से परतदार चट्टान का नाम बताओ या फिर कौन सी परतदार चट्टान नहीं है।
ठीक है, तो ये आप अब इनके ये इस लेक्चर को देखने के बाद आराम से आप ये बता पाओगे कि कौन सा परतदार चट्टान है कौन सी नहीं है। इसकी विशेषताओं के बारे में मैंने ऐसे तो बता दिया, एक बार फिर बता देते हैं। परतें पाई जाती है, देखो परतदार चट्टानों में सबसे पहले तो उसका नाम ही ये है कि ये परत, ये परतों में पाई जाती है, तो परतदार चट्टान हो गई। जीवाश्म, जीवाश, जीवावशेषों की प्रेजेंस रहती है, मतलब यहाँ जीवाश्म पाए जाते हैं और इनमें पेट्रोल डीजल पाया जाता है। दूसरी संधियाँ या जोड़, मतलब इनमें क्या है, जोड़ ज़्यादा होते हैं। जैसे संधियाँ ऐसे ये परतें हैं तो इनके बीच में ये जोड़ होंगे, और कई बार ऐसे भी जो लंबवत परपेंडिकुलर होगी तो वहाँ पे भी इन पे जोड़ पाया जाता है, और ये चट्टानें क्या है, मुलायम होती है। ये इसकी विशेषता हो गई। अब तीसरी देखते हैं कायांतरित चट्टान। जैसे नाम से ही जाहिर है कि इसमें काया बदल जाती है, मतलब रूपांतरित होती है किसी दूसरी चट्टान से। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है, जो आग्नेय चट्टान है और जो काया और परतदार चट्टान है, परतदार चट्टान, इनसे ही कायांतरित चट्टान का निर्माण होता है। पर ये रूपांतरण कैसे होता है? ये रूपांतरण होता है दोस्तों ताप, दाब और घोल की वजह से। मतलब ये तो रासायनिक हो गया, ये दाब, ये भौतिक परिवर्तन हो गए। तो इनकी वजह से अधिक ताप होने की वजह से, टेम्परेचर अधिक होने की वजह से या फिर दाब अधिक होने की वजह से उनकी क्या है, जो काया है वो बदल जाती है या वह दूसरे इसमें कन्वर्ट हो जाती है दूसरी चट्टानों में। तो इनको बोलते हैं कायांतरित चट्टानें हैं। ठीक है, अब कायांतरित चट्टानों में देखो दोस्तों, जो चूना पत्थर होता है उससे संगमरमर बन जाता है, सेल से स्लेट बन जाती है। जो कॉन्ग्लोमरेट, कॉन्ग्लोमरेट कौन से प्रकार की चट्टान है? हाँ बिल्कुल सही, जो परतदार चट्टान है उसमें आती है कॉन्ग्लोमरेट, और उससे ये क्या है, कायांतरित कर लेती है या रूपांतरित हो जाती है और निस में कन्वर्ट हो जाती है। दोस्तों निस एक प्रकार का ऐसा खनिज है जिसमें फेल्सपार सबसे अधिक पाया जाता है। तो दोस्तों ये थी चट्टानों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियाँ, और अब अगर चट्टानों से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप आसानी से जवाब दे पाओगे, ऐसी मैं आशा करता हूँ। आशा करता हूँ ये आशा करता हूँ कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करना ना भूलें दोस्तों। अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रकार के लेक्चर्स हैं, हिस्ट्री से रिलेटेड है, ज्योग्राफी से, पॉलिटी से, सभी प्रकार के लेक्चर आपको एक ही स्थान पर मिल जाएंगे अगर आप प्लेलिस्ट देखते हो तो। वीडियो देखने के लिए एक बार फिर से आपको धन्यवाद।